आप मैंसे जो भी बनत इस्टाग्राम पर new account बनाने की सोच रहे हैं तो उनके लिए strategy बहुत अच्छे है और जिन्होंने new account बना लिया है तो वो भी इसको use का सकते है बट ये strategy उनके लिए बहुत अच्छे है जो अभी new account बनाने की सोच रहे हैं ठीक है तो देखो आपको ना करना बड़ा ही simple सा वर्क है है ना एक मतलब एक sequence है आपको चलना है ओके देखो जैसे आप new account बनाने जाते हो ना तो आपको एकदम new account क्रेट नहीं करना है आप new account तब क्रेट करोगे जब आप अपने content से related काफी सारी रिल्स क्रेट कर लोगे ठीक है अब यहां पर मेरा कहना मतलब यह है कि आप यह सोचते हो कि मैं new account बनाऊंगा और आप क्या करते हो एकदम से new account क्रेट कर लेते हो new account क्रेट करने के बाद में फिर आप हबर दबर में मतलब जल्दवाजी में reels बनाते हो reels upload करते हो फिर उसके बाद में कुछ दिन माद आपका content खतम हो जाता है फिर और उसके एकदम से जल्दवाजी में आप reels upload करना श्टार्ट कर दो नहीं ऐसे काम नहीं चलता अब आपको क्या करना है थोड़ा सा smart work करना है smart work कैसे आपके दिमाग में आ रहा है कि भाही मैं new account क्रेट करूँ ठीक है आप करना कोई दिक्क ने लेकिन new account क्रेट करने से पह पहली क्रेट कर लो और लगबग आप 25-30 रिल क्रेट कर लो ताकि आपका एक महिने का content मतला आपके पास हो जाए एक महिने का material आपके घटा हो जाए ठीक है और जब आप 25-30 रिल क्रेट कर लो तो उसके बाद आप तसल्ली से आराम से और शांती से बिरकुल रिलाक्स होकर अपने एक new account इस्टाग्राम पर create करो ठीक है फिर create करने के बाद में आप day by day जो आपने रिल्स बना करके रख्यूई थी उनको आप upload करते रहो ठीक है और ऐसा करने से पता है कि है आपकी new account पर आपकी जो consistency है ना जो सबसे ज़्यादा जयूरी होती है आपके उसको increase करने के लिए वो बनी रहेगी और आपको पता है जब आपके इस्टाग्राम पर या फिर YouTube पर या फिर Facebook पर आपके consistency रेगुलर बनी रहती है ना तो भाई आपकी सारी वीडियो पर वीज आते है ठीक है यही काम भाई YouTube पर होता है यह जो बड़े बड़े यूटूबर है क्यों बो ज़्यादा दे तक ठिक पाती है ठीक है ऐसा ही सेम शोर्स में होता है सेम रील्स में होता है आप रील्स डे बाई टे अप्लोड करेंगे तो आपकी रील्स ना जो 40 वाला page होता है जो suggestion में आता है ठीक है जो आप स्क्रोल करते हो ना जो महाँ पर रील्स आती है तो उसमें आपकी रील्स ज़्यादा दिखाई देंगी लोगों को और जब आपकी रील्स ज़्यादा दिखाई देंगी तो भाई उस पर व्यूद ज़्यादा आएगा और यह सब आपका consistency होता है और consistency आपकी जवी बनेगी जब आप इस strategy को follow करोगे new account बनाने से पहले आप कुछ वी अपने एक new youtube second channel create करूँगा जिसके लिए मैंने material पहले ही तियार कर लिया आप देखो यहाँ पर 25-25 वीडियो मैंने पहले ही तियार कर ली ठीक है हालाकिन मैं थोड़ा सा वक्त लागा लेकिन कोई बात नहीं है वक्त कितना भी लग जाए कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अप महिने का मेरे को और टाइम मिल जाएगा अपनी वीडियो को create करने के लिए ठीक है तो जितना ही वीडियो चलेंगी उतने में 15-20 वीडियो और बना दोंगा और फिर इस तरीके से मेरी day by day day उस चैनल पर मेरी वीडियो अपलोड होती रहेंगी और मेरी consistency हाँ पर बनी मेरे पास टाइम भी बहुत होगा और बिरकुर्ट रिलाक्स माइंड से अपनी वीडियो सी बना पाऊंगा ठीक है तो भाई सेम ऐसे ही ना आपको अपनी न्यूश्टाम अकाउंट में करना है आपको अकाउंट बनाने से पहले अपनी कुछ रिल्स create करनी है और फिर उसके बाद में आपको आप अपनी रिल्स डे बाई डे अप्लोड करनी है तो इस तरीके से आपकी consistency भाई बनी रहेगी आप regular रहोगे और जब आप regular रहोगे ना बहुत लंबे समय तक आप regular रहोगे तो आपकी रिल्स पर भाई खुद वीज आने लगेगा आपकी रिल्स खुद